आज हम देखेंगे कोण का सम्दी भाजक बनाने से सम्बंदित उधारण। 140 डिगरी माप वाले कोण यानि एंगल की रचना कीजिए और उसे सम्दी भाजत यानि बाइसेक्ट कीजिए। 140 डिगरी के माप का कोण बनाने के लिए पहले एक किरण यानि रेखीजिए। इसे नाम दीजिए BC। अब चांदे यानि प्रोटैक्टर को किरण BC पर इस प्रकार रखे। जैसे की चांदे का केंद्र यानि सेंटर बिंदू B पर हो और शून्य किनारा की रण को पूरा-पूरा ढख ले। फिर हम चांदे की उस केल का प्रयोक करेंगे जिसमें 0 डिगरी C के नस्दीक है। चुकि हमें 140 डिगरी कोन की रचना करनी है इसलिए हम इस केल पर आगे बढ़ते हुए 140 को दर्शाने वाला चिन्न ग्याद करेंगे और इसके सम्मुक एक बिंदू बनाएंगे। इसे हम A नाम देंगे। अब हम बिंदू B को शीर्ष लेकर बिंदू A से जाती हुई किरण खीचेंगे। इससे हमें कोन ABC प्राप्थ होगा जिसकी माप 140 डिगरी है। अब चलिए इसे सम्मुई भाजित करें। पहला चरण, कोन को सम्मुई भाजित करने के लिए परकार के नुकीले सिरे को कोन ABC के केंद्र पर यानि बिंदू B पर रखकर एक चाप खीचिए जो कोन ABC की भुजा BC को बिंदू E पर काटता है और भुजा BA को बिंदू F पर काटता है। दूसरा चरण, परकार का नुकीला सिरा E पर रखकर इसे हम E F से आधे से अधिक दूरी के लिए खोलेंगे। इस दूरी के साथ हम कोन ABC के अभियंतर में एक चाप खीचेंगे। तीसरा चरण परकार में उतनी ही दूरी रखकर हम परकार का नुकीला सिरा F पर रखेंगे और E से बने चाप को काटता एक और चाप खीचेंगे दोनों चाप बिंदू G पर प्रतिछेत करते हैं चौथा चरण अब हम शीष B से G से होते हुए किरण B G खीचेंगे किरण B G कोण ABC को दो बराबर भागों में विभाजित करता है इसलिए यहां वांचित सम्द्वी भाजक है ये सत्यापित करने के लिए हम चांदे की साहता से दोनों कोणों का माप लेंगे दोनों कोणों का माप बराबर है अगर हम trace paper पर प्राप्ट दो कोणों में से किसी एक कोण के हुबहु कोण बनाएंगे और इसे दूसरे कोण पर रखेंगे तो दोनों कोणों की भुजाए एक दूसरे पर ठीक रूप से व्यवस्तित हो जाती है यानि के दोनों कोण बराबर दिखाई देते हैं इससे यह सत्यापित होता है कि हमने 140 डिगरी माप वाले कोण को ठीक प्रकार से समद्वी भाज़त कर लिया है जिससे हमें दो कोण प्राप्ट हुए है और इनमें से प्रतेक की माप 140 डिगरी बटे 2 बराबर 70 डिगरी है अगला उधारन रूलर और परकार की सहायता से कोण XYZ के एक और एक बटे दो गुणा माप वाले कोण की रचना कीजिए दिखने में यह सवाल कठीन जरूर प्रतीत होता है लेकिन कोण के रचना की सही समद्वी से इसे हम आसानी से हल कर सकते हैं यहां हमें दिए कोण से एक और एक बटे दो गुणा बड़े कोण की रचना करनी हैं एक और एक बटे दो मतलब एक धन एक बटे दो अगर हम दिये कोन के बराबर कोन बनाते हैं और फिर दोनों में से किसी एक कोन को समध्वी भाजित करते हैं तो एक पूर्ण कोन और एक आधा कोन मिलाकर हमें दिये कोन का एक और एक बटे दो गुणा बड़ा कोन प्राप्त होगा चलिए इसे कोन की रचना करते हुए समझे यहां हमें कोन XYZ दिया हुआ है अगर हमें इसके बराबर माप वाले कोन की रचना करनी होगी तो यहां हम कैसे करेंगे विडियो रोक कर दिये कोन के बराबर माप वाले कोन बनाने की विधी याद कीजिए चलिए हम बताते हैं पहला चरण परकार को लेकर हम उसका नुकिला सिरा शीर्ष यानि वर्टेक्स Y पर रखेंगे फिर हम परकार को सुविधा जनक दूरी के लिए खोलेंगे और कोण Y की भुजाओ को बिंदू U और V पर काटता चाप कीचेंगे यह चाप हम बड़ा बनाएंगे जिससे की हम आगे की विधी कर पाएं दूसरा चरण यहां हम बुजा XY को दोनों कोणों में उभईनिश्ट रखेंगे अब हम परकार का नुकिला सिरा बिंदू V पर रखकर परकार को UV जितना खोलेंगे और पहले चाप को काटता चाप खीचेंगे मान लीजिए दोनों चाप बिंदू D पर प्रतिच्छेत करते हैं तीसरा चरण अब हम शीर्ष Y से शुरू होती हुई और बिंदू D से जाती हुई किरण YD खीचेंगे इससे प्राप कोण XYD, कोण XYZ के बराबर है इस दूरी के साथ हम कोण XYZ के अभियंतर में एक चाप खीचेंगे तीसरा चरण परकार में उतनी ही दूरी रखकर हम नुकीले सिरे को V पर रखेंगे और U से बने चाप को काड़ता एक और चाप खीचेंगे दोनों चाप बिंदू M पर प्रतिच्छेत करते हैं चौथा चरण अब हम शीष Y से शुरू होकर M से जाती हुई किरन YM घीचेंगे किरन YM कोण XYZ को दो बराबर भागों में विभाजित करती है इसलिए यह वांचित सम्दुई भाजक यानि बाइसेक्टर है अब हम कोण XYD और कोण XYM का योग करे तो हमें प्राब्त होगा कोण DYM जिसकी माप कोण XYZ के एक और एक बटे दो गुणा बड़ी है अगला उधारण सम कोण को सम्दुई भाजित करने पर प्रतेक कोण का माप क्या होगा हम जानते हैं कि सम कोण यानि 90 डिगरी का कोण अगर हम इस कोण को सम्दुई भाजित करते हैं तो हमें इसकी दो बराबर भाग प्राप्त होगे चुकि दोनों कोण बराबर है इसलिए प्रतेक कोण का माप होगा 90 डिगरी पटे 2 यानि की 45 डिगरी तो आज हमने देखे कोण का सम्दी भाजिक बनाने इसे संबंदित उधारण अगले वीडियो में इससे संबंदित कुछ गलतिया देखेंगे